अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SKUAST Kashmir की यूजी कोर्सेज़ की जो काउंसलिंग है, उसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि काउंसलिंग आपकी कब तक स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि इससे पहले जो काउंसलिंग की नोटिफिकेशन आपकी आई है, उसके हवाले से यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउट हैं स्टूडेंट्स के, वो भी मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूँगा और उसके साथ साथ आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी, उस पर भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को, देख लेते हैं यहाँ पे आपकी अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की काउंसलिंग के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक डाउट क्लियर करना चाहता हूँ। आपने देखा होगा कि दो दिन पहले SKUAST Kashmir ने एक काउंसलिंग की नोटिफिकेशन निकाली थी, तो उसमें यहाँ पे स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं। देखिए, वो जो काउंसलिंग की नोटिफिकेशन है वो पीसीएम के कैंडिडेट जो है, वो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी काउंसलिंग के लिए है, और उसके साथ साथ एनआरआईज जो हैं या अदर स्टेट्स के बिलोंग जो कैंडिडेट्स करते हैं तो उनकी काउंसलिंग की वो नोटिफिकेशन आई थी यूजी और पीजी कोर्सेज के लिए। बाकी जो हमारे जम्मू कश्मीर या लद्दाख के बच्चे हैं जिन्होंने पीसीबी का एंट्रेंस यहाँ पे दिया है, उनकी काउंसलिंग के लिए अभी तक SKUAST Kashmir ने आपकी नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी नहीं की है। वो जो काउंसलिंग की नोटिफिकेशन है वो आपकी पीसीएम एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए है, सिर्फ एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की ब्रांच के लिए है। बाकी जितनी भी इंजीनियरिंग की ब्रांचेज हैं उनकी जो एडमिशन की प्रोसेस होगी वो इस बार SKUAST Kashmir खुद से नहीं करेगी, वो जेके बोपी के थ्रू यहाँ पे सीट्स फिलअप हो जाएंगे, क्योंकि उनका एंट्रेंस भी जो है वो SKUAST Kashmir ने इस बार कंडक्ट नहीं किया। SKUAST ने सिर्फ पीसीबी का एंट्रेंस यहाँ पे कंडक्ट किया। लेकिन जो हमारी पीसीबी के सब्जेक्ट्स हैं, मतलब पीसीबी की जो हमारी ब्रांचेस हैं जैसे बीवीएससी है, एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, फिशरीज़ वगैरह है, उसका जो एडमिशन होगा वो SKUAST Kashmir खुद ही यहाँ पे आपका करेगा और काउंसलिंग भी आपकी यहाँ पे करेगी। तो आप सभी ने देखा होगा कि SKUAST Kashmir ने ऑलरेडी आपका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया, तो आप सभी ने देखा होगा आपके मार्क्स और आपके रैंक वगैरह आप सभी को पता चल गई होगी। अब यहाँ पे बात आ जाती है आपकी काउंसलिंग की। तो आपने देखा ही होगा तीन चार महीने पहले SKUAST Kashmir ने एक प्रेस रिलीज नोट्स जारी किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि इस बार जो अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज की काउंसलिंग होगी वो हम यहाँ पे ऑनलाइन ही करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी ऑनलाइन करेंगे और काउंसलिंग भी यहाँ पे हम ऑनलाइन ही यहाँ पे करेंगे। ठीक, अब अब आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी ये तो अभी कंफर्म नहीं हो सकता, ये तब कंफर्म हो जाएगा जब आपकी काउंसलिंग की नोटिफिकेशन आ जाएगी। हाँ, अगर ऑनलाइन काउंसलिंग होती है तो वो स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि जो लद्दाख के स्टूडेंट्स हैं या जम्मू के जो स्टूडेंट्स हैं उनको कश्मीर आना पड़ता है, श्रीनगर आना पड़ता है काउंसलिंग के लिए, काफ़ी ज़्यादा उनको भी दूर होता है और दिक्कतें भी काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को आती हैं। अब अगर काउंसलिंग ऑनलाइन ये रखेंगे तो स्टूडेंट्स को भी फ़ायदा होगा और इन लोगों को भी यहाँ पर फ़ायदा होगा, भीड़ भाड़ भी नहीं होगी, ये भी अपना काम आराम से करेंगे। लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बताना चाहता हूँ, SKUAST Kashmir जो है वो इस एक वाहिद कंडक्टिंग बॉडी ऐसी है, यहाँ पे जो प्रोसेस होती है ये टाइम टू टाइम होती है। ठीक, ये जेके बोपी की तरफ ऐसा नहीं कि एक साल इन्होंने एंट्रेंस कंडक्ट किया, चार महीने बाद इन्होंने जो है वो फिर उसका रिजल्ट निकाला, छः महीने बाद काउंसलिंग निकाली, उसके बाद आठ महीने बाद इन्होंने जो है वो उसका रिजल्ट फिर डिक्लेयर किया, सिलेक्शन लिस्ट जारी की। SKUAST Kashmir में ऐसा कुछ भी नहीं होता, यहाँ पे सारी जो प्रोसेस होती है वो टाइम टू टाइम होती है, इसमें बिल्कुल भी आपका एक भी दिन ज़ाया यहाँ पे नहीं करेंगे। जो एकेडमिक कैलेंडर इनका है अगस्त तक के, अगस्त से सितंबर तक की आपकी क्लासेस जारी कर देंगे, तब तक ये तीन राउंड जितने भी राउंड काउंसलिंग के करने होंगे ये तब तक कंप्लीट कर देंगे, इनको टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता और ना ही ये स्टूडेंट्स का टाइम वेस्ट करते हैं। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब यहाँ पे हम बात करेंगे आपकी काउंसलिंग की कि काउंसलिंग यहाँ पे आपकी कब तक स्टार्ट हो जाएगी। देखिए, अभी ट्वेंटी तक जो है वो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की काउंसलिंग चलेगी, एनआरआईज या अदर स्टेट्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी काउंसलिंग यहाँ पे चलेगी। तो ट्वेंटी के बाद यहाँ पे आप जो पीसीबी के कैंडिडेट्स हैं उनकी काउंसलिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। आप मान के चलिए नेक्स्ट वीक जो है यहाँ पे आपकी नोटिफिकेशन आ जाएगी, उसके बाद फिर आप उसी में डेट मेंशन होगी किस डेट से लेकर किस डेट तक आपको काउंसलिंग के लिए जाना पड़ेगा और किस पॉइंट तक के कैंडिडेट या किस रैंक तक के कैंडिडेट्स को काउंसलिंग, वैसे यूजुअली वो मेरे ख्याल से पहले राउंड में सिक्सटी या फिफ्टी के प्लस पॉइंट्स वाले कैंडिडेट्स को काउंसलिंग के लिए बुलाएंगे। देन धीरे धीरे करके जब वो फिर आपका डिक्रीज होता जाता है वो आपको फिर खुद ही पता चलेगा। मान के चलिए सिक्सटी या फिफ्टी पॉइंट्स के अबो कैंडिडेट्स जिनके मार्क्स हैं उनको पहले राउंड में बुलाया जा सकता है। बाकी अगर काउंसलिंग ऑनलाइन हो जाती है तो मे बी वो यहाँ पे डिक्रीज होकर चालीस या तीस तक भी आ सकता है। वो उन तक है वो क्या करेंगे वो मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन काउंसलिंग की जो आपकी नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे आपके नेक्स्ट वीक आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। और उसके बाद उसी में आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट भी होती है और उसी में आपकी काउंसलिंग की डेट्स भी होती हैं। उतना ज़्यादा आपका यहाँ पे टाइम नहीं लगेगा, काउंसलिंग कंप्लीट होती है दो या तीन दिन के अंदर अंदर ये जो है वो आपकी सिलेक्शन लिस्ट भी जारी करेंगे और जल्दी से जल्दी आपके एडमिशन प्रोसेस भी कंप्लीट करेंगे और जल्दी से आपकी यहाँ पे क्लासेस भी जो है वो सितंबर तक यहाँ पे लगेंगे। तो SKUAST Kashmir में आपका बिल्कुल भी टाइम नहीं वेस्ट होता है, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, बिल्कुल भी परेशानी मत लो। जो भी SKUAST Kashmir में आपकी काउंसलिंग का अपडेट होगा वो मैं आपके साथ सबसे पहले डिस्कस करूँगा, डिटेल में आपको सारा प्रोसेस समझाऊंगा। इसके अलावा अगर SKUAST Kashmir के किसी भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं डिटेल्ड वीडियो उस पर डालने को पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। फिलहाल का जो काउंसलिंग का अपडेट था वो मैंने आपके साथ डिटेल में डिस्कस किया। कोई भी डाउट कोई भी कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।